हलो एवरीबडी वल्कम बैक टू दे चैनल और आज आपको हम लोगे कैसा होटल दिखाने वाले हैं जो व्यू के मामले में बहुत जबरदस थे मॉल डोड से सिफ 300 मीटर दूर है जादा दूर निया ब्रिज कोर्स करते ही आप लोगों को यहां मॉल डोड ब्रिज कोर्स किया और यह होटल hotel का नाम है नदी किनारे, नाम का नदी किनारे नहीं है, है सज भी नदी किनारे, ये ब्यास रिवर के blessed किनारे पर बनाओ हो location एकदूआ पर अच्छा है, आई आपको दिखाते है, hotel कैसा है, बहुत, सुन्द लोकेशन पर ये hotel liberty बना धूय है यह है hotel नधी किनारेट और मतलब आप यह देख सकते हैं कि यहाँ पर यहाँ का reception यहाँ पर आप चेक इन और चेक आउट करते हैं और जो चेक आउट की टाइमिंग है सुबह 11 बजे की है कपड़े धोना बिल्कुल बना ठीक है सो यह है यहाँ का reception reception से बिल्कुल जुड़ा हुआ है यहाँ का restaurant सो जब आप यहाँ एंटर करेंगे तो यहाँ पर यहाँ का restaurant और काफी बड़ा इस्पेस है अराम से 40 पीपल आराम से यहाँ पर डाइनिंग पर बैठ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और काफी बड़ा है खुल नहीं हो सकती सिफ मॉल लोड से यहाँ 300 मीटर दूरे बस आपको reception दिखा दिया है आपको मैंने restaurant दिखा दिया है अब हम चलते हैं आपको दिखाने यहां का रूम हमें देखना है first floor पर चलिया आई आपको रूम भी दिखाते हैं यहां से रास्ता जाता है और हमें थोड़ा जब आप यह दिखाऊंगा ना तो कहोगे गया वही कुछ तो है बात इस hotel में चलिए यह देखिए अब हम दिखाने वाले हैं आपको रूम इस hotel का यह है रूम काफी बड़ा रूम है साफ सफाई का पूरा धिखान दिया गया है कोई दिक्कत ने है no issue mattress good quality मतलब जिसे मैं के भाई व्यू हम आते हैं व्यू के लिए अब खुद देखो यार यहां पर बैठे हो चाय का कप आपके हाथ में है और यहां पर चाय पी रहे हो बाहर रिवर व्यू है भाई मलब नदे किनारे का असली मतलब यह है अब हम चलेंगे बाहर भी जा सटीक है यही तो खास बात ह है यहां की कि हम बाहर जा सकते हैं अभी जाएंगे फिलाल आपको यहां की फैसलीटीज दिखा देते हैं और यहां पर एक टेलिफॉन दिया गया है जिसे आप रिसेप्शन पर कॉल कर सकते हैं और अपना डाइनिंग या जो भी प्रॉब्लम में आपकी आप उसे सॉल्व क करवा सकते हैं ओम एक्स का यहां थर्टी टू इंचिस का एलेडी टीवी सेटप बॉक्स के साथ दिया गया है एंटर्टेंब्मिंट की कोई कमीन नहीं होगी नेक्स यहां पर एक बड़ासा मिरर दिया गया है तो गेट ड्रेस्ट अप यहां पर आपना साजो सज्जा कर सक करते हैं यहां पर दिया गया है एक वाड्रोग जिसमें यहां पर एक एक एक्स्ट्रा ब्लैंकेट डिया गया हर किसी में नहीं होता किसी किसी में होता है इसलिए मैं आपको दिखाते हैं कौन प्रोवाइड कर रहा है को यहां आप देख सकते हैं यह यहां का वाश्रूम है और कुछ इस टाइप की यहां की लाइटनिंग है, वाश रूम ठीक है, साफ सुतरा है, हलका सवा ओल्ड है, लेकिन वैसे ठीक है, वाश रूम क्लीन है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आईए, अब हम आपको दिखाते हैं नदे किनारे पर आने की वज़े क्या है, हम क्यों आ आपको बता नहीं सकता, चल यह आपको दिखाते हैं, यह जो आपको आवाज आ रही है न भाई, यह नदी की है, वियास रिवर, यह देखो, यह है बहुत खुप सुरत जगह, क्या विव है, मतलब मज़ा आ गया, और नीचे चलते हैं, आपको दिखाते हैं, पहुत सुंद की बात नहीं है, ठीक ठाक है, यहाँ पर बैठने के बाद यहाँ पर वाश्रूम वगेरा भी दिए गए हैं, आईए, आपको और दिखाता हूँ, यह पूरी बिल्डिंग है, उपर तक दिखाईएगा थोड़ा सा, और यहाँ पर आके आप लोग देखिए, कितनी प्यारी तरीके से यहाँ पर सब कुछ, मतलब डेकुरेशन दी गई है, लक्जिरी तो नहीं कहूंगा, यह लक्जिरी है, लेकिन हाँ, अगर आप छिल करने आ रहे हूँ, आपको नेचर से बहुत प्यार है, तो यह अटलापी के लिए है, यह देखो, आप यहाँ तक आ सकते हो, औ यह खुबसूरती यार, इंक्रिडिबल है भाई, और मनाली मॉललोड से से सेफ, 300 मीटर दूर, वहाँ मॉललोड और यहाँ कुछ नहीं, और यह देखो, क्या खुबसूरत जगा है, मतलब व्यू बहुत तकड़े है, चले, तो दोस्त, आखिरकार, हमने आपको एक होटल ऐ अगेरा कुछ बुक करना है, तो, ठीक है, I hope, कि मैं जो आपको कॉंटेंट प्रोवाइट करा रहा हूँ, आपको पसंद आ रहा है, यार, देखो, अगर पसंद आ रहा है, तो वीडियो को थम्स अब जरूर दीजेगा, लाइक कर दीजेगा, शेयर कर दीजेगा, और शेयर चलते हैं, और मिलते हैं आपसे अगली पार्ट में, नेक्स्ट वीडियो में, ऐसा कॉंटेंट देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, और शेयर कर दीजेगा, जाहें